शरीर की बात करें तो शरीर की जो बनावट ढांचे होते हैं उसको लेकर हर एक आम इंसान अपने ऊपर बहुत ज़्यादा खर्च करता है। वहीं सेहत के साथ साथ आज के दौर में कोलेस्ट्रॉल की बात करें तो हर एक इंसान की जिसकी उम्र 30 से ऊपर हो या फिर कह सकते हैं 25 की उम्र होते होते उसके अंदर कोलेस्ट्रॉल की जो क्वांटिटी है वो ज़्यादा बढ़ जाती है। क्योंकि आम लोग बाहर खाना खाते हैं या साफ तौर पर देखा भी जा सकता है कि जो लोग बाहर जाकर ठेलों पर या फिर फास्ट फूड जिन्हें हम जंक फूड भी कहते हैं, उनमें जो तेल का इस्तेमाल होता है, जो ऑयल इस्तेमाल किए जाते हैं उसको बनाने में, वो भी हमारे कोलेस्ट्रॉल को बढ़ाने में सबसे ज़्यादा मदद करता है। लेकिन कोलेस्ट्रॉल बढ़ने की वजह से हमारे सेहत के ऊपर बहुत ज़्यादा गलत असर भी पड़ता है। कोलेस्ट्रॉल बढ़ने में जब भी बात होती है तो खाने के तेल का सबसे ज़्यादा कारण बनता है। काफ़ी हद तक ये बात सही भी है कि तेल के अधिक इस्तेमाल से कोलेस्ट्रॉल की ही नहीं बल्कि अन्य स्वास्थ्य समस्याओं का भी खतरा ज़्यादा बढ़ जाता है। अगर आप कोलेस्ट्रॉल कम करने वाला डाइट प्लान फॉलो कर रहे हैं तो इसका मतलब ये नहीं है कि आप तेल का बिल्कुल भी इस्तेमाल ही ना करें। दरअसल आपको सही तेल चुनने और इस्तेमाल करने का तरीका आना चाहिए। सबसे पहले तो ये जानना ज़रूरी है कि कोलेस्ट्रॉल क्या है और इसका बढ़ना सेहत के लिए ख़तरनाक क्यों है। कोलेस्ट्रॉल खून की नसों में एक मोम की तरह पदार्थ होता है। इसकी कम मात्रा से कोई नुकसान नहीं है, लेकिन इसके बढ़ने से नसों में ब्लॉकेज हो सकती है, जिससे दिल के रोगों, स्ट्रोक, हार्ट अटैक का खतरा बढ़ सकता है, क्योंकि इससे नसों में ब्लड फ्लो थम सा जाता है। तो चलिए जान लेते हैं कि आपके स्वास्थ्य को कौन से ऐसे तेल हैं जो खाने पर आपके शरीर को हानि पहुंचने नहीं देते हैं। पहला नंबर आता है अलसी का तेल। इस तेल में पैंसठ प्रतिशत मोनो अनसैचुरेटेड फैट और 28 प्रतिशत पॉली अनसैचुरेटेड फैट होता है। इसका स्मोक पॉइंट 225 फ़ारेनहाइट होता है। इस तेल को गर्म ना करें, ये बिना गर्म के खाना पकाने के लिए बहुत अच्छा है। अगला नंबर आता है जैतून का तेल। इस तेल में 78 प्रतिशत मोनो अनसैचुरेटेड फैट, 8 प्रतिशत पॉली अनसैचुरेटेड फैट होता है।
जैतून के तेल का इस्तेमाल सब्जियों को भुनने के लिए मध्यम उच्च आंच पर गर्म करें। वर्जिन ऑलिव ऑयल को केवल मध्यम कम गर्मी पर ही इस्तेमाल किया जाना चाहिए। अगला नंबर आता है राइस ब्राउन ऑयल का। इस तेल में चौवालीस प्रतिशत मोनो अनसेचुरेटेड फैट और चौंतीस प्रतिशत पॉली अनसेचुरेटेड फैट होता है। ये तेल तलने की उच्च गर्मी का सामना कर सकता है और इसे कम तापमान पर या बिना गर्म किए व्यंजनों में भी इस्तेमाल किया जा सकता है। अगला नंबर आता है सोयाबीन तेल का। इस तेल में 25 प्रतिशत मोनो अनसेचुरेटेड फैट और 60 प्रतिशत पॉली अनसेचुरेटेड फैट होता है। ये तेल डीप फ्राई के लिए उच्च गर्मी का सामना कर सकता है। अगर हम बात करें इसके तापमान की तो ये किसी भी तापमान पर खाना पकाने के इस्तेमाल में आता है। आखिरी और अंतिम तिल का तेल। इस तेल में 41 प्रतिशत मोनो अनसेचुरेटेड फैट और 44 प्रतिशत पॉली अनसेचुरेटेड फैट होता है। तिल का तेल हीट फ्राइंग और डीप फ्राइंग जैसे उच्च गर्मी वाले व्यंजनों को संभाल सकता है। ये गिने चुने कुछ तेल थे जिन्हें आपके इस्तेमाल के लिए हम लेकर आए थे। इनके इस्तेमाल से आप खुद को स्वस्थ रख सकते हैं, लेकिन ये किसी भी तरह के किसी दवा या इलाज का विकल्प नहीं हो सकता है। ज़्यादा जानकारी के लिए हमेशा आप अपने डॉक्टर्स के संपर्क में ज़रूर रहें।
अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि आप तक वीडियो का नोटिफिकेशन पहुंचता रहे। फिटनेस एंड लाइफस्टाइल से जुड़ी हर खबर के लिए देखते रहिए indianewshealth.